Dosto Aaj Ki Is Video Me हम बात करेंगे रक्षा मंत्रालय की ओर से जो नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाली गई है और ख़ास बात यह है कि इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। इसमें किसी भी प्रकार के आपको कोई फ़ी नहीं देनी है, ऑल इंडिया कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। विभिन्न सारे पद रखे गए जैसे एलडीसी, एमटीएस, कुक और वाशरमैन का पोस्ट रखा गया, जिसमें अगर आपकी न्यूनतम योग्यता केवल दसवीं पास है तो इसके लिए आप आवेदन कर पाएंगे। सारी जानकारी समझेंगे इस video में। आपसे रिक्वेस्ट रहेगा इस video को अंत तक देखिए। Video अगर आपको पसंद आ तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले हर एक video की जो भी नोटिफिकेशन होगी वो आपको मिल पाएगी। अभी आप video में देख पा रहे होंगे ये हमारा official website online update S T M dot in है, जहां पर आकर आप सारी जॉब से रिलेटेड जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल हम जो बात करेंगे जो नई भर्ती आई हुई है रक्षा मंत्रालय का, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये आर्टिकल आएगा जिसमें हर एक जानकारी को समझाई गई है, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया आज से ही शुरू हुई है, जिसका अंतिम तिथि तेईस दिसंबर रखा गया है। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आकर आप डायरेक्ट इसका जो नोटिफिकेशन है आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे सामने इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि आप देखेंगे एम्प्लॉयमेंट नोटिस है, government of India, ministry of defence, army air defence centre की ओर से नोटिफिकेशन को निकाली गई। Commander army AD centre Ganjam Odisha की ओर से एप्लीकेशन फॉर्म को इनवाइट किए गए। जो भी अप्लीकेबल कैंडिडेट है ऑल इंडिया वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे पोस्ट के रिलेटेड यहाँ पे काफ़ी सारे डिटेल दिए गए, जैसे कुक के लिए जो पोस्ट रखे गए हैं जिसमें किस कैटेगरी के लिए कितने सीट है, तो यहाँ पे देखेंगे इसके लिए एक सीट निर्धारित की गई है। एलडीसी के लिए एक सीट है, एमटीएस के लिए छः सीट है, वाशरमैन के लिए एक सीट है। और वहाँ पर देखेंगे टोटल मिलाकर आपको तेरह सीटों पे ये बहाली को निकाली गई है। समझेंगे कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, तो यहाँ पे बताया गया है कि कुक के लिए जो आपकी न्यूनतम क्वालिफिकेशन होगी मैट्रिक पास होगी, और साथ ही आपको जो नॉलेज रखना होगा इंडियन भोजन जो होता है, इंडियन खाना जो होता है वो आपको बनाने की नॉलेज होनी चाहिए, तब आप इसके लिए एप्लीकेबल है, आप अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें एज आपकी अठारह से पच्चीस वर्ष होगी। और सैलरी की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन सैलरी आपको रखी गई है। लेवल टू का है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक सैलरी मिलेगी कुक और एलडीसी के लिए। एलडीसी के लिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट पास रखा गया, साथ ही आपका टाइपिंग का जो स्किल है वो होनी चाहिए। यहाँ पे मिनिमम टाइपिंग स्पीड बताया गया कि पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होगी और तीस वर्ड पर मिनट आपका हिंदी में होना चाहिए, तब आप इसके लिए एप्लीकेबल माने जाएंगे। वही बात करें एमटीएस में विभिन्न सारे जो पोस्ट है, जैसे मैसेंजर का है, सफाई वाला चौकीदार ऐसे पोस्ट रखे गए जिसके लिए सैलरी आपको बेहतरीन दिए जाएंगे। अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ है। आपकी एज अठारह से पच्चीस वर्ष होगी तो इसके लिए आप अप्लाई करेंगे। साथ ही इसमें बताया गया कि आपका जो न्यूनतम क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास होगी और साथ ही अगर आपके पास एक्सपीरियंस है इन सभी कामों में तो आपकी वरीयता जो है पहले दी जाएगी। अगर नहीं है फिर भी आप अप्लीकेबल है। आपकी वरीयता अगर कोई एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट है तो उनका पहले दिया जाएगा। वॉशरमैन की बात करें तो मैट्रिक पास आउट होनी चाहिए और साथ ही यहाँ पे जो कपड़ा धोने की स्किल है वो आपके पास होनी चाहिए तो आप अप्लीकेबल माने जाएंगे। यहाँ पे एज में भी रिलैक्सेशन आपको दिए जाएंगे जो कि बताया गया कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल और हर हर कैटेगरी के लिए आपको यहाँ पर आपको बताया गया कि कितना आपको छूट दिए जाएंगे। यहाँ पर बताया गया कि इसमें कैसे सिलेक्शन होगा, तो सिलेक्शन के लिए सबसे पहले आपका एक एग्जाम कंडक्ट कराई जाएगी जो रिटन एग्जाम होगा, जो कि बहुविकल्पीय इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे जिनका बताया गया कि टाइमिंग जो होगा दो घंटा बीस मिनट का होगा। ये एग्जाम जो कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे वैसे कैंडिडेट को इसमें मौका मिलेगा। यहाँ पर एडमिट कार्ड जो आपका आएगा, यहाँ पर जो कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई करेंगे उसमें सेलेक्टेड किए जाएंगे, वैसे कैंडिडेट को ही एडमिट कार्ड भेजा जाएगा। जिनका एडमिट कार्ड भेजा जाएगा वही कैंडिडेट इसमें एग्जाम में बैठ सकते हैं, जो यहाँ पर आपको बताया गया है। सारी जानकारी आप इस Website पे भी आकर आप चाहे तो समझ सकते हैं, जो कि हमने सारी जानकारी को प्रैक्टिकली हिंदी में आपको बताया ताकि आपको समझने में कोई समस्या या कोई मिस्टेक ना हो। अब देखिए फॉर्म कैसे भरना है, तो फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से मांगा गया है। तो यहाँ पर नीचे आएंगे तो बताया गया कि फॉर्म का ये जो फॉर्मेट है आपको यहाँ पर इस साइड दिया गया, एप्लीकेशन फॉर्म आपका इस प्रकार रहेगा। अब यहाँ पे हमने बताया कि काफ़ी सारे पोस्ट है, आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आएंगे और देख लेंगे कौन से पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन आपका है। जैसे अगर मान लीजिए कोई कैंडिडेट एलडीसी के लिए करेंगे तो ट्वेल्थ पास होगा, कंप्यूटर का नॉलेज होगा, तभी वो एलडीसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अन्यथा जिनका सिर्फ दसवीं पास है वो कुक का काम जानते हैं तो इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो इस फॉर्म को यहाँ पर आप देखेंगे इस प्रकार ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म होता है, यही इसे ही भरना होगा। जैसे यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है उस पोस्ट का नाम और साथ ही एक अपना फोटो चिपकाना है जिस पर आपका साइन होना जरूरी है। उसके बाद देखेंगे आपका फुल नेम डालना है जो कि बताया गया कि ब्लॉक लेटर में होगा और अपना जेंडर बताना है, मेल है या फीमेल है। यहाँ पे कोई फीमेल कैंडिडेट है तो अपने हस्बैंड का नाम या मेल कैंडिडेट अपने पिता का नाम डाल सकते हैं। जन्म तिथि के लिए आपको पहले डेट, मंथ और ईयर को यहाँ पर डालना है। साथ ही आपका जो एज है, कितना साल हो रहा है, कितना मंथ हो रहा है और कितना डेट हो रहा है, जिस दिन को आप फॉर्म फिल कर रहे हैं वो आप यहाँ पे बताएंगे। साथ ही परमानेंट एड्रेस आपका जो भी होगा आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जो भी होगा जो कि परमानेंट होगा वो आप यहाँ पे प्रेजेंट वाला जो भी आपका होगा वो यहाँ पर डालेंगे। क्वालिफिकेशन बतानी है, जैसे अब विभिन्न सारे पोस्ट है। अगर मान लीजिए कोई दसवीं पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करते हैं तो जो भी आपने पढ़ाई किया है, जैसे यहाँ पे नेम ऑफ एग्जाम पास आपको लिखना है तो टेंथ है तो टेंथ यहाँ पे लिखेंगे, किस साल आपने पास आउट किया वो ईयर लिखेंगे, साथ ही किस बोर्ड से आपने पास आउट किया उस बोर्ड का नाम लिखेंगे और कितना परसेंट आपका नंबर आया है वो यहाँ पे ऑप्टेन में बताएंगे और कौन से डिवीजन है वो बताएंगे और रिमार्क में आपको बताना है कि आप, आप फेल है या पास है तो वो आप यहाँ पे बताएंगे। इसी अकॉर्डिंग इंटरमीडिएट की जानकारी आपको बतानी है। किसी के पास यहाँ पे दस नंबर में देखेंगे एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे वो बता सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पे आप नो एक्सपीरियंस लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बोला जाता है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अगर मान लीजिए इस कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं general, BC, S C, S T से, तो आप यहाँ पर टिक उसके सामने टिक करेंगे। जैसे अगर मान लीजिए बीसी से है तो बीसी के सामने टिक करेंगे। उसके बाद नीचे देखेंगे आपसे बोला जाता है कि आप किस कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं उस कैटेगरी के सामने टिक करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो उस पर एस या नो में टिक करना है। आपका रिलीजन बताना है, हिंदू मुस्लिम जो भी है आप नीचे लिखेंगे। नेशनलिटी इंडियन आपको लिखनी है। उसके बाद आपको नीचे आनी है, इसका जो भी डिक्लेरेशन है जिसको देना होगा यहाँ पर आपको अपना साइन करना होगा और डेट को यहाँ पर लिखना होगा। फिर आपको पार्ट, अ, जो बी है उसको भी आपको भरना है। यहाँ पर सबसे पहले किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का यहाँ पे नाम डालेंगे। फिर यहाँ पे भी आपको अपना फोटो चिपकानी है और इस पर साइन करनी है। साथ ही यहाँ पे बताया गया कि self address for the candidate यानी कैंडिडेट का जो भी एड्रेस है वो फुल एड्रेस यहाँ पर मेंशन करेंगे। और ये जो देखेंगे ये ऑफिसर यूज के लिए ये आपको नहीं भरना है, ये आपको छोड़ना है क्योंकि इसी के बेस पे आपका एडमिट कार्ड आता है जो आपको छोड़ना है। अब इस फॉर्म को क्या करना है, पहले प्रिंट आउट करके जैसे हमने बताया ऐसे भरना है और इसको एक सफ़ेद लिफाफे में आपको रखकर भेजनी होगी। तो फॉर्म का कहाँ भेजना है वो भी जानकारी हम आपको बताते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे how to apply की जानकारी बताई गई है। तो जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले आपको लिफाफे के ऊपर में जो लिखना होगा यहाँ पे applicant application for the post of, जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे जैसे एल डी सी के लिए करेंगे तो लिफाफे के ऊपर ही आपको ये लिखना है और साथ ही जो पोस्ट का नाम होगा वो पोस्ट का नाम आपको यहाँ पर मेंशन करना है। और साथ ही आपको नीचे में उसका जो भी एड्रेस होगा वो लिफाफे पर ही आपको भेजना है। क्लियर बताया जा रहा है कि कैपिटल लेटर में ही आप एड्रेस को लिखेंगे, जो कि एड्रेस आपका ये एड्रेस उस लिफाफे पे मेंशन होगी, पिन कोड के साथ आपका मेंशन होगी। उसके अलावा जैसे हमने यहाँ पे बताया कि जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे, यहाँ पे विभिन्न सारे पोस्ट है जिसमें सिर्फ दसवीं पास मांगा गया, तो दसवीं का ही आपको मार्कशीट आपको लगाने की आवश्यकता पड़ेगी। जिसमें ट्वेल्थ मांगा गया, कंप्यूटर का स्किल मांगा गया, तो वहाँ पे दसवीं, बारहवीं और कंप्यूटर का स्किल भी आप वहाँ पे लगाएंगे, सर्टिफिकेट है तो। उसके अलावा किसी में एक्सपीरियंस मांगा गया तो वो सभी दस्तावेजों को क्या करना आपको स्कैन जो प्रिंट आउट है उसको करवाना है और उस पर आपका सिग्नेचर नीचे में होनी चाहिए। उस सभी को इस लिफाफे में डालकर आपको भेजनी पड़ेगी, जो कि इनका एड्रेस बताया गया है। इस एड्रेस पर आप यहाँ पे भेज सकते हैं। अब डॉक्यूमेंट का भी लिस्ट बताई गई, जैसे ए में देखेंगे अगर आपके पास जैसे टेंथ वाले क्वालिफिकेशन लगा रहे हैं तो टेंथ का मार्कशीट और ट्वेल्थ वाले लगा रहे हैं तो ट्वेल्थ का आपका मार्कशीट यहाँ पर जीरोक्स कराकर आपको लगानी होगी, जो कि एलडीसी के लिए ट्वेल्थ मांगा गया है। एक्सपीरियंस अगर है अप्लीकेबल, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ कि if any applicable candidate के लिए, तो वो आप है तो इसको लगाएंगे। एस सी एस टी वाले जो भी कैंडिडेट है वो अपना यहाँ पे जो कास्ट सर्टिफिकेट है, साथ ही ओबीसी वाले नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट है उसको आपको लगाने पड़ेंगे। उसके बाद आपका निगेटिविटी सर्टिफिकेट इशू जो होना चाहिए एडीएम, डीएम या तहसीलदार से ये इशू होना चाहिए। कैरेक्टर सर्टिफिकेट यहाँ पे बोला गया है, चूँकि सरपंच या गैस गजिस्टेड ऑफिसर है उनके द्वारा आप इशू करवा सकते हैं। एक सर्विसमैन है तो डिस्चार्ज जो सर्टिफिकेट है उसको भी आपको लगाने पड़ेंगे। उसके बाद अब आपको वन सेल्फ एड्रेस जो कि ये पोस्टल स्टाम्प होते हैं जो कि आपको पोस्ट ऑफिस में मिल जाएगा पच्चीस रुपये का, वो भी आपको लगाने पड़ेंगे। ये इसलिए लगवाया जाता है जब भी आपका एडमिट कार्ड प्रिंट होता है, जो कि क्लियर बताया गया है रिटन टेस्ट के लिए, वो उसी पे इशू किया जाता है, तो ये लगाना कंपलसरी है। उसके बाद टू आपका यानी दो आप फोटो होनी चाहिए जो कि रिसेंट का होगा, आधार कार्ड या पैन कार्ड ये आप लगा सकते हैं। तो इस प्रकार आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इस डॉक्यूमेंट को आपने हमको बताया, अभी हमने जो डॉक्यूमेंट आप पे अप्लीकेबल हो रहा है उस डॉक्यूमेंट को आप लगा सकते हैं। फिर भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है इस बहाली को लेकर कमेंट कर सकते हैं और सारी जानकारी हमने अपने Website पे भी उपलब्ध कराया है, जहाँ पे जाकर आप सारी जानकारी को रीड आउट कर सकते हैं। video पसंद आ हो तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आने वाले हर एक video की नोटिफिकेशन पाने के लिए। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।